नमस्कार, डेली Editorial Analysis से संबंधित इस वीडियो में आपका स्वागत है। इसके अंतर्गत आज हम जिस पर बात करने वाले हैं वह संबंधित है टेलीकॉम बिल से। अब देखिए शीर्षक क्या है, शीर्षक है telecom bill, what it says what concerns it raises. और जैसा कि आप देख रहे हैं एक्सप्लेन्ड सेगमेंट है दी indian express का, और यह हमारे लिए इंपॉर्टेंट है जीएस पेपर 2 में पॉलिटी और गवर्नेंस के दृष्टिकोण से। तो अब हम इससे संबंधित पहले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न यहां पर कि प्रस्तावित टेलीकॉम बिल के प्रमुख बिंदुओं को उजागर करते हुए संबंधित चिंताओं को बताएं। शब्द सीमा है 200। इसका मतलब है कि अब हम आगे जो इस article पर चर्चा करेंगे वह इसी प्रश्न के इर्द गिर्द रहेगा। चलिए शुरुआत करते हैं इस चर्चा की। अब 18 दिसंबर यानी कि इस सोमवार की बात हो रही है, तो इस सोमवार को केंद्र सरकार ने संसद में दूरसंचार विधेयक 2023 को पेश किया है। जो विधेयक पेश किया गया है उसके अंतर्गत कई ऐसी व्यवस्थाएं हैं जो वर्तमान नियामक तंत्र, मतलब जो रेगुलेटरी मैकेनिज्म है, जो सिस्टम है, उसमें कई प्रकार के स्ट्रक्चरल चेंजेस को लाने की यह बात करते हैं। अब जैसे एग्जांपल देख लीजिए, पहला लाइसेंसिंग व्यवस्था का सरलीकरण करने की बात की गई है। दूसरा, जो स्पेक्ट्रम आवंटित किए जाते हैं दूरसंचार कंपनियों को, उसमें भी स्पष्टता लाने की बात की गई है। और तीसरा यहां पर यह है कि जो यूजर्स, मतलब हमारी बात हो रही है, जो हम यूज करते हैं, तो अब हमारे जो भी प्रोसेस हैं कि हम हैं, मतलब हमारा ऑथेंटिकेशन है, तो उस ऑथेंटिकेशन की कठोरता को भी इसमें शामिल किया गया है। अब यहां पर यह है कि यह जो विधेयक है यह किस-किस को रिप्लेस करेगा। तो पहला देखिए, भारतीय टेलीग्राफ अधिनियम 1885, इसको रिप्लेस करेगा। दूसरा, वायरलेस टेलीग्राफी अधिनियम 1933 को रिप्लेस करेगा। फिर टेलीग्राफ तार गैर कानूनी कब्जा अधिनियम 1950 को यह प्रतिस्थापित कर देगा, रिप्लेस कर देगा। और ये जितने भी कानून हैं वो सारे के सारे कानून औपनिवेशिक युग का कानून है, जैसा कि सरकार का कहना है। इसलिए सरकार यह भी कह रही है कि अब इन कानूनों में सुधार की आवश्यकता है और इसी सुधार को देखते हुए इस दूरसंचार विधेयक को लाया गया है। और तो और सरकार का यह भी कहना है कि जो तीनों कानून अभी हमने जिसकी बात की है और जिस तरीके से दूरसंचार क्षेत्र में बदलाव हो रहे हैं उसके साथ इनकी साम्यता नहीं हो पा रही है। लेकिन कुछ चिंताएं हैं, कुछ कंसर्न हैं जिसमें कि अभी आपके सामने उसको रखा जा रहा है। पहली बात तो यहां पर यह है कि दूरसंचार नेटवर्क पर संचार के लिए जांच आवश्यकताओं को लेकर जो विधेयक में प्रावधान है वह एक चिंता का विषय है। और दूसरा कि यह जो विधेयक है, क्या वह विधेयक निर्णायक रूप से व्हाट्सएप, सिग्नल और टेलीग्राम जैसे इंटरनेट आधारित संचार प्लेटफॉर्मों को इसके दायरे से बाहर करता है या नहीं करता है। तो सबसे पहले हम यहां पर यह देखते हैं कि इस टेलीकॉम बिल की मुख्य बातें क्या है। तो देखिए, पहली बात, यह जो विधेयक है यह दूरसंचार नेटवर्क के लिए जो वर्तमान में लाइसेंसिंग व्यवस्था है उसको सरल बनाने का यह प्रयास करता है। वह इस तरीके से करता है कि वर्तमान में दूरसंचार विभाग 100 से अधिक प्रकार के लाइसेंस, पंजीकरण और जो अप्रूवल है, अनुमतियां हैं, उसको जारी करता है। विधेयक में यह बात कही गई है, इस तरह के 100 से अधिक प्रकार के लाइसेंस, पंजीकरण और अनुमतियों की इस व्यवस्था को एक ही प्राधिकरण प्रक्रिया में शामिल किया जाएगा। उसके अलावा जो नीलामी होती है स्पेक्ट्रम की, तो हालांकि दूरसंचार संस्थाओं को स्पेक्ट्रम आवंटित करने का यह मानदंड तो बना रहेगा, मतलब ऑक्शनिंग के जरिए, नीलामी के जरिए स्पेक्ट्रम तो आवंटित किए जाएंगे, लेकिन उपग्रह संचार मतलब सैटेलाइट कम्युनिकेशन से बाहर की, जैसे कि मेट्रो रेल, सामुदायिक रेडियो, रक्षा, रेलवे, पुलिस, इन जैसे क्षेत्रों के लिए अब स्पेक्ट्रम जो आवंटित किए जाएंगे उसमें प्रशासनिक आवंटन किया जाएगा। जी, इन क्षेत्रों के लिए प्रशासनिक आवंटन होगा। तो दो चीजें आई है, एक तो आया है क्या प्रशासनिक आवंटन, और दूसरी चीज क्या है इसमें कि नीलामी की बात हो रही है स्पेक्ट्रम की। आखिर दोनों में फर्क क्या है, दोनों में अंतर क्या है? अंतर यह है कि जो प्रशासनिक आवंटन होता है वह योग्य संचार कंपनियों को स्पेक्ट्रम आवंटित करने की एक विधि होती है, और इस पद्धति में जो राज्य है वह कंपनियों को स्पेक्ट्रम आवंटित करता है, जबकि नीलामी मॉडल में ऐसा नहीं होता है। नीलामी मॉडल में कंपनियां स्पेक्ट्रम के लिए बोली लगाती हैं। अब देखिए, इसके बाद सरकार का यह कहना है कि अगर किसी दूरसंचार कंपनी को स्पेक्ट्रम दिया गया है और उस स्पेक्ट्रम का अगर वह दूरसंचार कंपनी सही रूप से यूज नहीं कर रहा है या जितना यूज करना चाहिए उतना यूज अगर नहीं कर रहा है और उससे संबंधित कोई उसके पास कारण भी सही नहीं है, तो अगर ऐसी स्थिति है तो फिर विधेयक सरकार को ऐसे स्पेक्ट्रम को वापस लेने की अनुमति देता है, और तो और ऐसे स्पेक्ट्रम को साझा करने की भी अनुमति देगा, उसको दूसरे को बेचने की भी अनुमति देगा या लीज पर देने की भी अनुमति देता है। तो ऐसे अप्रयुक्त स्पेक्ट्रम से संबंधित विधेयक में यह अधिकार सरकार को दिए गए। साथ ही साथ अगर कोई संस्था अपने अप्रयुक्त स्पेक्ट्रम को सरेंडर करना चाहती है तो सरेंडर कर दे, कोई बात नहीं, लेकिन इसके लिए उन्हें सरकार से भुगतान नहीं मिलेगा। मतलब ऐसा नहीं होगा कि उन्होंने अपने स्पेक्ट्रम को सरकार को दे दिया है तो फिर सरकार को यह कहे कि मैंने जो इसके बदले पैसे दिए हैं वो पैसे आप मुझे दे दें, ऐसा नहीं होगा, यह विधेयक में कहा गया है। उसके अलावा अगर मान लें कि किसी भी दूरसंचार कंपनी के द्वारा अनजाने में कोई भी चूक हो गई है या दूरसंचार से संबंधित नियम कानून का सही से अनुपालन उन्होंने नहीं किया है, लेकिन यह अनजाने में हुआ है, तो फिर उसको भी सुविधाजनक बनाने के लिए एक स्वैच्छिक उपक्रम तंत्र को इसके अंतर्गत शामिल किया गया है। और साथ ही साथ यहां पर यह भी है कि नियमों और शर्तों के उल्लंघन से अगर कोई भी विवाद उत्पन्न होता है तो इस विवाद को निपटाने के लिए एक संरचना का निर्माण किया है, जिसमें पहले जो मामला जाएगा वह एक न्याय निर्णयन अधिकारी के पास जाएगा। उसके बाद अगर अपील करना चाहते हैं तो फिर इसके लिए भी एक नामित अपील समिति बनेगी और फिर यह मामला कहां जाएगा, शीर्ष पर जाएगा, दूरसंचार विवाद निपटान और अपीलीय न्यायाधिकरण के पास यह जाएगा, मतलब अंत में इसके पास यह जाएगा। उसके बाद यहां पर यह है कि अगर कोई भी यूजर्स वाकई में वही यूजर्स है जिसने दूरसंचार कंपनी से उस सेवा को लिया है, तो इसको ऑथेंटिकेट करने के लिए जो प्रक्रिया है उसको कठिन कर दिया गया है। और वो प्रक्रिया यहां पर यह है कि दूरसंचार कंपनियां अपने उपयोगकर्ता का बायोमेट्रिक प्रमाणीकरण करेगा और इसको करना अनिवार्य कर दिया गया है। अब यह जो प्रावधान है यह यूजर्स की गोपनीयता को लेकर चिंता को बढ़ाता है, ऐसा विशेषज्ञ मानते हैं। फिर आगे यहां पर यह है कि जो विधेयक है, देखिएगा ध्यान से, जो विधेयक है वह केंद्र और राज्य सरकारों या एक विशेष रूप से अधिकृत अधिकारी को सार्वजनिक आपातकाल या राष्ट्रीय हित या राष्ट्रीय सुरक्षा के मामले में दूरसंचार कंपनियों के जो भी प्रसारण चल रहे हैं उसकी जांच करने, उसको सार्वजनिक करने मतलब डिस्क्लोज करने और अगर वो प्रोग्राम चल रहा है उसको निलंबन करने की भी शक्ति इनके पास है। प्रकाशन के लिए अगर कोई भी ऐसा संदेश हो जो कि देश की सीमा के भीतर हो या राज्य या केंद्र सरकारों से मान्यता प्राप्त संवाददाताओं के अगर प्रेस हो तो उन्हें जांच की सीमा से बाहर रखा गया है, लेकिन उसमें भी एक शर्त यहां पर यह है कि राष्ट्रीय सुरक्षा कारणों से उन्हें रोका जा सकता है। उसके बाद विधेयक यह कहता है कि केंद्र को राष्ट्रीय सुरक्षा के हित में या युद्ध की स्थिति में दूरसंचार सेवाओं और नेटवर्क का नियंत्रण और प्रबंधन अपने हाथ में वह ले सकता है। और जो संसद में पेश किया गया यह विधेयक है यह निजी क्षेत्र से नियुक्त किए जाने वाले भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण के अध्यक्ष के लिए पात्रता आवश्यकताओं को भी निर्धारित करता है। इसका मतलब है कि भविष्य में ट्राई में निजी क्षेत्र से कोई व्यक्ति आ सकता है। अब यहां पर मामला है कि स्पेक्ट्रम के चाहे आवंटन की बात हो चाहे नीलामी की बात हो, और 2012 का जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है इसमें आखिर क्या बहस है। तो देखिए यहां पर यह है कि दूरसंचार विधेयक 2023 जो है उपग्रह ब्रॉडबैंड सेवाओं के लिए स्पेक्ट्रम के प्रशासनिक आवंटन का द्वार इसने खोला है। अब यहां पर यह है कि भारत इस तरह के स्पेक्ट्रम को संस्थाओं को कैसे आवंटित करेगा, इसमें भारत वैश्विक मानदंड का पालन करने के लिए तैयार है। अब यहां पर जो नई बात आई है कि उपग्रह ब्रॉडबैंड सेवा जो कि प्रशासनिक आवंटन के थ्रू दिया जाएगा दूरसंचार कंपनियों को, इसके लिए भारत एयरटेल के वन वेब, एलन मस्क का स्टारलिंक और अमेजन का कुइपर, वो इससे बड़ा खुश है। हालांकि रिलायंस ने इस पे थोड़ा सा यह कहा है कि अगर इसकी भी नीलामी हो तो वो ज्यादा बेहतर है। इसीलिए उपग्रह संचार के लिए स्पेक्ट्रम का असाइनमेंट चाहे नीलामी के माध्यम से हो या प्रशासनिक माध्यम से हो, यह सरकार और जो उद्योग है इसके बीच एक बहस का केंद्र है। हालांकि उद्योग में भी हम यहां पर क्या देख रहे हैं, उसके दो वर्ग हैं। एक वर्ग यह चाहता है कि इसकी नीलामी से स्पेक्ट्रम मिले, दूसरा यह चाहता है कि जो प्रशासनिक आवंटन है उसके थ्रू स्पेक्ट्रम मिले। अब इसके पीछे की कहानी यहां पर है टू जी का मामला, जिसके अंतर्गत सुप्रीम कोर्ट ने 2012 में यह फैसला दिया था कि उस समय जो सरकार थी उसने टू जी स्पेक्ट्रम का आवंटन अवैध रूप से किया था, इसीलिए उस स्पेक्ट्रम को उन्होंने रद्द कर दिया।
जिससे कई दूरसंचार कंपनियों के स्पेक्ट्रम लाइसेंस का जो आवंटन था वह रद्द हो गया था और इसके बाद दूरसंचार कंपनियों को काफी नुकसान हुआ था और फिर स्पेक्ट्रम आवंटन में ये कंपनियां रुचि नहीं ले रही थी। हाँ, एक बात यहां पर ध्यान रखने की वह यह है कि जो सैटेलाइट स्पेक्ट्रम है उसकी कहानी मोबाइल वाले से थोड़ी अलग है। वह इसलिए अलग है क्योंकि मोबाइल संचार के लिए उपयोग किया जाने वाला जो टेरेस्टेरियल स्पेक्ट्रम होता है वो अलग होता है, उसकी अपनी एक सीमा होती है, लेकिन उपग्रह स्पेक्ट्रम की कोई राष्ट्रीय क्षेत्रीय सीमा नहीं होती है, इसका चरित्र अंतर्राष्ट्रीय होता है। वह इसलिए क्योंकि उपग्रह स्पेक्ट्रम के अंतर्गत होता क्या है, सबसे पहले तो जो कंपनियां होती है वो पृथ्वी की निचली कक्षा में उपग्रह को ये स्थापित करती है और फिर इस उपग्रह के द्वारा स्थल पर इंटरनेट की सेवा दी जाती है। इसीलिए इसका कोई भी राष्ट्रीय या इसकी कोई भी क्षेत्रीय सीमा नहीं होती है। इसलिए इस तरह के उपग्रह स्पेक्ट्रम का समन्वय और प्रबंधन संयुक्त राष्ट्र की एजेंसी जो है अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ, इसके द्वारा किया जाता है। एक और मुद्दा है, मुद्दा क्या है? इंटरनेट सेवाओं के विनियमन का मुद्दा या रेगुलेशन का मुद्दा। ये क्या है उसको ध्यान से सुनिए। 2022 का जो मसौदा था उसके विपरीत जो वर्तमान विधेयक पेश किया गया है उसमें दूरसंचार सेवा की जो परिभाषा दी गई है उस दूरसंचार सेवा की परिभाषा से ऐसा लगता है कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म को रेगुलेट किया जाएगा। वह क्यों? वह इसलिए, जैसे देखिए नए विधेयक में दूरसंचार की जो परिभाषा दी गई है वह इस तरीके से दी गई है कि तार, रेडियो, ऑप्टिकल या अन्य विद्युत चुंबकीय प्रणालियों द्वारा किसी भी संदेश का प्रसारण, इमिशन या उसको रिसीप्ट करते हैं, चाहे ऐसे संदेश की फिर से हम पुनर्व्यवस्था करते हैं, उसकी कैलकुलेशन करते हैं और फिर उसका पुनर्व्यवस्था करते हैं, तो ये जितने भी इस तरह के कम्युनिकेशन हो रहे हैं उन सबको दूरसंचार के अंतर्गत रखा गया है। उसके बाद अगर हम आगे देखें संदेश को किस प्रकार से परिभाषित किया गया है, तो उसमें यह कहा है कि दूरसंचार के माध्यम से भेजे गए किसी भी संकेत, किसी भी लेखन, किसी भी पाठ, छवि, ध्वनि, वीडियो, डेटा स्ट्रीम या जानकारी के रूप में इस संदेश को परिभाषित किया गया है। तो इसीलिए जो औद्योगिक जगत है, जो नागरिक समाज है, उनको यह डर जरूर है कि क्या इस नए विधेयक के अंतर्गत इंटरनेट आधारित सेवा को भी दूरसंचार विभाग के अंतर्गत रख दिया जाएगा। क्या इंटरनेट सेवा के अंतर्गत अभी लोगों को जितनी स्वतंत्रता मिली हुई है, क्या उस स्वतंत्रता में सरकार का हस्तक्षेप बढ़ जाएगा? तो ये तमाम तरह की चिंताएं हैं टेलीकॉम बिल से संबंधित। इस प्रकार इस वीडियो में हमने टेलीकॉम बिल से संबंधित जो महत्वपूर्ण बिंदु है उसको भी देखा और उससे संबंधित जो मुद्दे हैं उसको भी हमने देखा। इस तरह इस वीडियो को हम ये समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.